हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी प्याज और tamatar ki sabji. फ्रेंड्स, ये इतनी टेस्टी होती है खाने में कि अगर आपने इसको एक बार खा लिया तो आपको बाकी सारी सब्जियाँ इसके सामने फीकी लगेंगी और सिर्फ पाँच से छः मिनट में बन के तैयार हो जाती हैं। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर ये छः प्याज लिए हैं जिनका मैंने छिलका निकाल दिया है। चार टमाटर लिए मैंने यहाँ पर ये लाल कलर के और तीन मैंने यहाँ पर ये हरी मिर्च ली है। अब हम सारी सब्जियों को काट लेंगे। और ये देखिए, इस तरह से मैंने यहाँ पर प्याज को कट कर लिया है लंबे लंबे टुकड़ों में। इसी तरह से मैंने यहाँ पर ये टमाटरों को भी लंबे लंबे टुकड़ों में काट लिया है और हरी मिर्च को भी मैंने इस तरह से पतला पतला लंबा लंबा चॉप कर लिया है। तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ, सब्जी बना लेते हैं। तो उसके लिए हम एक गैस ऑन करके कढ़ाई रखेंगे और इसमें हम एक चम्मच ऑयल डालेंगे। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर सरसों का ऑयल ले रही हूँ, आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल भी ले सकती हैं। और ऑयल को अच्छे से गर्म होने देते हैं। ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है तो इसमें हम आधी चम्मच राई के दाने डालेंगे और एक तिहाई चम्मच इसमें हम जीरा डालेंगे और थोड़ी सी हींग डालेंगे और इनको अच्छे से थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। और जीरा ये अच्छे से फ्राई हो गए तो जो हमने प्याज को कट करके रखा है उसको हम इसमें डाल देते हैं और थोड़ा सा इसको मिला देते हैं और साथ ही साथ ये कटी हुई हरी मिर्च भी डाल देंगे। और अब हम प्याज को दो से तीन मिनट तक इसमें फ्राई कर लेते हैं ताकि इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए। हमें प्याज का बहुत ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है, सिर्फ थोड़ा सा ही कलर चेंज होने तक हम इसको पका लेंगे। और ये देखिए, प्याज का हल्का सा कलर चेंज हो गया है तो अब हम इसमें एक आधी चम्मच हल्दी का पाउडर डालेंगे, आधी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, आधी चम्मच इसमें धनिया पाउडर डालेंगे और एक चम्मच नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। और इन सारे इस मसालों को इसमें अच्छे से मिला देते हैं और कुछ सेकंड्स के लिए इसी तरह से चलाते हुए प्याज के साथ इनको फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये सब्जी बहुत टेस्टी लगती है खाने में, आप इसको ज़रूर बना के देखें। मसालों को मिक्स कर लिया है तो साथ ही साथ इसमें टमाटर डाल देते हैं और इनको भी अच्छे से इसमें मिला देते हैं। और ये देखिए, मैंने टमाटरों को इसमें अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो हमें इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि टमाटरों में ऑलरेडी बहुत पानी होता है। तो अब हम इसको पाँच से छः मिनट के लिए कवर करके पका लेंगे ताकि इस टमाटर प्याज इसमें अच्छे से गल जाएं। तो अब हम इसको कवर करके छोड़ देंगे। तो चार से पाँच मिनट के बाद अब हम सब्जी को चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, सब्जी थोड़ी सी पक गई है, आप देख सकते हैं टमाटर भी थोड़े से गल गए हैं। तो अभी इसमें थोड़ा सा पानी दिख रहा है और अभी हम इसको दो मिनट के लिए और पका लेंगे। तो दो मिनट के बाद अब हम सब्जी को फिर से चेक कर लेते हैं।
तो ये देखिए, इसमें जो पानी दिख रहा था वो भी इसमें से जल गया है। टमाटर प्याज भी अच्छे से इसमें सॉफ्ट हो गए हैं और सब्जी हमारी बन गई है। तो अब हम इसमें मसाले डालेंगे। तो एक तिहाई चम्मच इसमें हम गरम मसाला डाल देते हैं। फ्रेंड्स, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और थोड़ी सी धनिया की पत्तियां डाल देते हैं और इनको भी अच्छे से इसमें मिला देते हैं। तो फ्रेंड्स, आप इसको बना के पाँच से छः दिन के लिए या दस दिन के लिए भी आप इसको स्टोर करके रख सकती हैं। बहुत टेस्टी लगती है खाने में। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और इसके सामने अगर आप सब्जी खाएंगे तो सब्जी आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगी। फ्रेंड्स, ये इतनी टेस्टी होती है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरी रेसिपी को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।